हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए Cassata ice cream की recipe लेकर आई हूँ। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है और आप इसे घर पर रखे कुछ सामान से ही तैयार कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। Cassata ice cream बनाने के लिए आप कोई भी भारी तले की कढ़ाई या पैन ले लें। इसमें हम एक लीटर फुल क्रीम दूध ले लेंगे। आप उबला या कच्चा कोई सा भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर कच्चा दूध लिया है और साथ ही इसमें डाल दूंगी आधा कप milk powder. अगर आपके पास milk powder नहीं है तो आप एक लीटर की जगह डेढ़ लीटर दूध ले लें। और जैसे हम इस दूध को पकाएंगे तो आपको उसे थोड़ा सा ज़्यादा पकाना होगा क्योंकि आपने डेढ़ लीटर दूध लिया होगा। और साथ ही अब हम इसमें यहाँ पर तीन चम्मच cornflour डाल देंगे। और अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें cornflour अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। अगर जो milk powder की थोड़ी सी गुठलियाँ रह भी जाती हैं तो कोई बात नहीं, क्योंकि जब हम इसे गैस पर पकाएंगे तो ये गुठलियाँ अपने आप ही ख़त्म हो जाएंगी। अब हम इसे गैस पर रख देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। और ये देखिए, इसमें milk powder की सारी गुठलियाँ ख़त्म हो गई हैं और कुछ ही देर में इसमें एक अच्छा सा उबाल भी आ चुका है और ये पहले से गाढ़ा हो गया है। तो मैं इसमें अब यहाँ पर 150 ग्राम चीनी डाल रही हूँ। अगर कप से नापेंगे तो ये तीन चौथाई कप चीनी है। चीनी डालने के बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे। इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसके किनारों पर भी जो मलाई जम जाती है उसे भी स्क्रेप करते हुए बीच में डालते जाएंगे। और तकरीबन 20 से 25 मिनट हो चुके हैं मुझे इसे पकाते हुए और ये मिक्सचर काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इसे गैस से नीचे उतार लेंगे और इसको पहले रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। जैसे ही रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो गया है तो मैं इसे इस ग्राइंडर जार में डाल रही हूँ और इसे कुछ सेकंड्स के लिए अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे, यानी इसे कुछ देर के लिए चला लेंगे। और ये देखिए, मिक्सी में चलाने के बाद आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना फ्रॉथी हो जाता है। और अब हम इसे इस बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे सेलोफेन शीट से या फिर फॉइल पेपर से कवर करके इसे फ्रीज़र में रख देंगे तकरीबन दो से तीन घंटे के लिए। और दो घंटे बाद मैंने इस ice cream को फ्रीज़र से निकाल लिया है और ये देखिए सेमी सेट हो चुकी है। तो अब हम इसे फिर से इस तरह से स्क्रेप करके और इसे ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसे फिर से एक बार ब्लेंड कर लेंगे कुछ सेकंड्स के लिए। अगर ice cream ज़्यादा जमी हुई है तो आप उसे थोड़ी देर के लिए रूम टेम्परेचर पर करके उसे थोड़ा सा नॉर्मल होने दें, वरना आपका जो ग्राइंडर जार है वो ख़राब हो सकता है। और अब मैंने इसे फिर से देखिए ब्लेंड कर लिया है। और अब मैं इस ice cream के मिक्सचर को तीन बराबर भागों में बांट दूंगी, यानी तीन बोल में डाल दूंगी। और अब इन्हें कवर करके दो घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे ताकि ये थोड़े से सेट हो जाएंगे। और अब मेरे पास ये सर्विंग डिश है जिसमें मैं cassata ice cream को सेट करूंगी। आप चाहें तो डिस्पोजेबल में या फिर घर के किसी भी बर्तन में ice cream को सेट कर सकते हैं। अब एक बोल में एक तिहाई कप उबला हुआ गर्म दूध ले लेंगे। साथ ही इसमें दो छोटी चम्मच milk powder डालेंगे और दो छोटी चम्मच ही powder suga डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैंने यहाँ पर ये कुछ रस लिए हैं। ये नॉर्मल वही रस हैं जिसे हम चाय के साथ खाते हैं। रस को दूध में डिप करेंगे और इसे सर्विंग डिश में लगा देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर रस की जगह जो ब्रिटानिया cake slices आती हैं वो यूज़ कर सकते हैं या फिर घर पर नॉर्मल केक बनाकर भी आप इसमें लगा सकते हैं। केक की काफ़ी सारी recipe मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ।
रस की हमने पूरी लेयर लगा दी है और जो बाकी थोड़ी सी जगह बची हुई है वो मैंने रस को अच्छे से क्रश करके यानी उसका चूरा करके इसमें डाल दिया है। इसे चम्मच से लेवल कर देंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा दूध डाल देंगे। इसका टेस्ट बाद में बिल्कुल केक जैसा आता है। और अब इसे ढक देंगे और इसे फ्रीज़र में रख देंगे तकरीबन आधे घंटे के लिए। बिल्कुल इसी तरह से ही हम डिस्पोजेबल ग्लास में भी आइसक्रीम को सेट कर लेंगे। Cassata ice cream की पहली लेयर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप आम लिया है। इसे ग्राइंडर जार में डालकर इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, अब मैं इसमें दो चम्मच पाउडर शुगर डाल रही हूँ और इसे फिर से एक बार ग्राइंड कर लेंगे। और अभी एक बोल आइसक्रीम का हमने फ्रीज़र से निकाल लिया है। ये देखिए, ये सेमी सॉफ्ट हो चुकी है। आइसक्रीम को भी हम आम के साथ ही ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसे एक बार अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। इसमें अच्छा सा ब्राइट कलर देने के लिए मैं इसमें एक बूंद येलो जेल फ़ूड कलर डाल रही हूँ। इसे डालना टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। और ये देखिए, हमने इसे एक बार फिर से ब्लेंड कर लिया है और ये हमारी mango flavor आइसक्रीम तैयार है। फ्रीज़र से हमने ये निकाल ली है सर्विंग डिश। इसमें ये जो रस की लेयर हमने सेट करी थी अच्छे से सेट हो गई है। तो अब मैं इसके ऊपर ये आम की आइसक्रीम डाल रही हूँ और इसे इस तरह से लेवल कर देंगे और इसे ढक देंगे। ढककर हम इसे फिर से फ्रीज़र में दो घंटे के लिए रख देंगे। और दो घंटे बाद हमने ये दूसरा बोल आइसक्रीम का निकाल लिया है। आइसक्रीम सेमी सॉफ्ट होनी चाहिए और इसे हम इस तरह से ग्राइंडर जार में डाल देंगे। इसके साथ ही हम इसमें दो चम्मच कटे हुए पिस्ता डाल देंगे। आप चाहें तो साबुत पिस्ता भी डाल सकते हैं। और साथ ही इसमें दो बूंद ग्रीन जेल फ़ूड कलर डाल देंगे और इसे एक बार अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। और ये हमारी पिस्ता फ्लेवर आइसक्रीम तैयार है। और जो आइसक्रीम हमने पहले सेट करी थी फ्रीज़र में उसे निकाल लेंगे। आप ध्यान रखें, किसी भी बर्तन में अगर आप आइसक्रीम सेट करते हैं तो उसके नीचे सोलोफिन शीट या फिर फॉइल पेपर ज़रूर लगा लें ताकि आइसक्रीम को डीमोल्ड करना आसान हो जाता है। और ये हमने mango आइसक्रीम के ऊपर पिस्ता आइसक्रीम की लेयर डाल दी है और इसे कवर कर देंगे और इसे दो घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे ताकि ये सेमी सेट हो जाएगी। और दो घंटे बाद हमने ये तीसरा और आखिरी बोल आइसक्रीम का निकाल लिया है और इसे हम इस ब्लेंडिंग जार में डाल देंगे। अब इसमें strawberry फ्लेवर देने के लिए आप चाहें तो strawberry जैम डाल सकते हैं या फिर आप एक कप strawberry और दो चम्मच पाउडर शुगर को अच्छे से ग्राइंड करके इसमें डाल सकते हैं, जैसे हमने mango flavor दिया है। या फिर इस तरीके का strawberry सिरप डाल सकते हैं या strawberry क्रश डाल सकते हैं। इसमें दो चम्मच strawberry जैम डाल रही हूँ, ये घर का बना हुआ जैम है। और साथ ही इसमें दो बूंद पिंक जेल फ़ूड कलर डाल देंगे और इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। और लीजिए, हमारी strawberry आइसक्रीम बनकर तैयार है। और जो हमने फ्रीज़र में दो घंटे पहले रखी थी cassata ice cream सेट होने के लिए, ये भी अच्छे से सेट हो गई है। तो अब मैं इसके ऊपर ये strawberry आइसक्रीम डाल दूंगी और इसे हम फिर से कवर कर देंगे और अब की बार हम इसे आधे घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। आधे घंटे बाद हम आइसक्रीम को फ्रीज़र से निकालेंगे और अब इसके ऊपर हम कटे हुए काजू और पिस्ता से गार्निश कर देंगे। इसे कवर कर देंगे और इसे फ्रीज़र में रख देंगे पूरी रात के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगी। और ये देखिए, पूरी रात फ्रीज़र में रखने के बाद हमारी आइसक्रीम अच्छे से सेट हो गई है। तो अब हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे।
बहुत ही बढ़िया, बहुत अच्छे से सेट हुई है आइसक्रीम और इसका जो टेस्ट है वो तो शानदार है। तो अब मैं इसे आपको काट के दिखाती हूँ। ये देखिए, इसमें एक एक लेयर अच्छे से सेट हो गई है और जो नीचे रस हमने लगाया है वो भी अच्छे से सेट हुआ है इसमें। और जैसे मैंने इसमें अलग अलग फ्लेवर देने के लिए आम, strawberry जैम और पिस्ता का यूज़ किया है, आप चाहें तो सिर्फ इनके एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। और लीजिए, हमारी Cassata ice cream बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी, बहुत डिलीशियस है। और ये देखिए, डिस्पोजेबल ग्लास में भी हमारी आइसक्रीम कितने अच्छे से सेट हो गई है। फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत लाजवाब है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बेहद पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए।